75 गड़तंतर दिवस के मौके पर इस बार राश्पती इमानुवल मैक्रो मेहमान है रिपब्लिक डे परेट से एक दिन पहले आज इमानुवल मैक्रो जैपुर पहुँच रही है मैक्रो जैपुर में आमेर का किला हवा महेल और जंतरमंतर जाएंगे जहां वो पीएम मोदी से मुलाकात करेंगे इस दोरान डेड़ किलोमेटर लंबा रोडशो भी होगा साथी दोनों देशों के राश्च्रा अध्यक्षों के बीच देपक्षिय बादचीत से महत्वकांशी रणनीतिक साज़दारी मस्बूत होगी जिसकी घोशना पिछले साल जुलाई में मोदी की पैरे सियात्रा के दोरान की गई थी मैक्रो 26 जनवरी को दिली के करतव्य पत पर होने जा रहे 75 गरतंत रदिवस समारों में बतौर मुख्यतिती शामिल हो रही है वो इस भव्य कारिकरम में शामिल होने वाले फ्रांस के छठे नीता होंगे फ्रांस से आया मोदी का दोस्त मोदी के महमान का होगा भव्य स्वागत पिंक सिटी में मोदी की टी डिप्लोमैसी भारत के 75 गरतंत रदिवस के महमान इस बार फ्रांस के राज्टपती इम्मैनुल मैक्रो हैं लेकिन उससे ठीक एक दिन पहले आज फ्रांस के राज्टपती मैक्रो जैपूर पहुँच रहे हैं जहां पिंक मोदी के साथ आज मेगा शो होने वाला है जैपुर में फ्रांस के राश्टपती इमेनुएल मैक्रो की ना सिर्फ पीयम मोदी के साथ मुलाकात होगी बलकि दोनों ट्रिपोलियों से सांगा नेरी गेट तक रोडशो भी करेंगे दोनों नेताओं का ये रोडशो करीब डेड़ किलोमीटर तक का होगा इस दोरान पीयम मोदी फ्रांस के राश्टपती को भारत की संस्कृती की जलक दिखाएंगे फ्रेंच प्रेजिडेंट के साथ पीयम मोदी के समेगा शो को लेकर मुख्य मंत्री भजनलाल शर्मा खुद एक्शन में है वो एक एक जगह का दोरा करके सभी इंतिजामों को मुकमल कर रहे है सीयम देर रात तक पीयम के दोरे को लेकर की गई तैयारियों का जायजा लेते दिखे फ्रांस के राश्पती इमैनुवल मैक्रो का भारत दोरा बेहद ऐतिहासिक होने वाला है पधानमंती नरेंदर मोदी फ्रांस के राश्पती इमैनुवल मैक्रो से मुलाकात करेंगे जैपुर में ये दोरा है और जैपुर के इस वक्त जंतर मंतर में मैं मौझूद हूँ जहाँ पर फ्रांस के राश्पती इमैनुल मैक्रो और पधान मंती नरेंदर मोदी एक साथ बैट के वारता करेंगे मेरे पीछे जो डॉम बनाया गया है जंतर मंतर में आप देखें जिसको पधान मंती नरेंदर मोदी और फ्रांस के राश्पती मैक्रो यहां पर मौजूद होंगे तब राजस्थानी जो वादियंतर है रामण हत्ता और बासुरी वादन का कारिकरम होगा उसके बाद इसी जंतर मंतर से बाहर निकल कर एक शोभायात्रा होगी जिसको पधान म जात्रा निकाली जाएगी जंतर मंतर में फ्रांस के राश्पती का स्वागत राजस्थानी अंदाज में होगा इस दोरान राजस्थानी संगीत का कारिकरम भी रखा गया है जंतर मंतर से निकलने के बाद पी-एम मोदी और इमैनुल मैक्रो हवा महल जाएंगे जहां प्रधान मंतरी मोदी और मैक्रो सेल्फी लेंगे इस दोरान दोनों नेता हवा महल के सामने चाय भी पिएंगे साथ ही हंडी क्राफ्ट की दुकान से खरीदारी भी कर सकते हैं जाएंगे और जंतर मंतर पहुचेंगे बताय जा रहा है कि हावा महल के सामने भी रुकने का कारिकरम बनाया जा रहा है ताकि फ्रांस के राजपती इमैनुल मैक्रो के साथ प्रधान मंती नरेंदर मोदी इस हावा महल के सामने सेल्फी ले सकते हैं की तैयारी पी की जा रही है स्पीजे ने तमाम तैयारियां की है और उसके बाद जब आमेर से इसी रास्ते से वापस आएंगे तब त्रिपोलिया गेट से लेके सांगा नेरी गेट तक के यानि देर किलो मीटर का पढान मंती नरेंदर मोदी संग फ्रांस के राजपती इमैन मैकरो का भारत दोरा बहुत ही एतिहासिक होने वाला है और पढान मंती नरेंदर मोदी का परकोटे में ये दूसरा रोड़ शो है जिसकी बव्य तैयारी भी हो रही है और उसको देखने के लिए लोग भी जबरदस्त उत्सोख हैं हवा महल से निकलने के बाद दोनों नेता होटल रामबाद पहले से जाएंगे जहां मौडियूलर परमाणू रेक्टर के प्रोजेक्ट समेत कई एहम मुद्धों पर चर्चा की जाएगी इससे पहले फ्रांस के राष्टपती इमैनुल मैक्रो एरपोर्ट से सीधे आमेरफोर्ट जाएंगे जहां वो दिवान याम शीश महल देखेंगे इसके साथ ही वो शीश महल से केसर क्यारी की खूबसूर्ती का भी दीदार करेंगे इमेनुल मेक्रो के दौरे को लेकर जैपुर में खासा उत्सा है पूरे शेहर को सजाया गया है अब बस इंतजार है राश्ट के महमान का